तंदूरी फिश की रेस्पी देखते हैं, त्व जुष के चारकुल मॵीन्यू उ यदि आप इस फिश को कोग करेंगे तो वही स्मोक की फ्लेवर इसमें आ जाता है जिसे मैंने अच्छी तरह से कूटके रखा हुआ है, तो उसे अट करेंगे, उसके बाद हम इसमें एट करेंगे गार्लिक, तो गार्लिक को भी इस तरह से क्रश करके अट किया है, आप पेस्ट भी आट कर सकते हैं, उसके बाद मैं यहाँ पर एक चमस लेमन जूस अट करने व अब इसमें हमें कुछ बहुत ही इंपूर्टिन चीज़े एड़ करनी है तो सबसे पहले हमें इसमें डालेंगे 2 चमद मुस्टर्ड ऐल ऐड़ करें अच्छा बढ़ में यहाँ पर मस्टर्ड ऑइल आध करूंगी, उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे तीन चम्मत बेसन तो यह मैंने यहाँ पर पिसा हुआ बेसन लिया है चैना दाल आपसे बेसन या ग्राम फ्लार भी कह सकते हैं तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मत बेसन लिया है उसके बाद मैं एड़ करूंगी दो चम्मत चावल का आटा तो यहाँ पर दो स्पून मैंने यहा पर एक बेकिंग टे और नीचे में यहाँ पर एक चमस लगा देंगी मस्टर्ड ओईल तो मैं इस मस्टर्ड ओईल को अच्छी तरह से इसमें फैला देती हूं आप इसमें मस्टर्ड ओईल या कोकेनेट ओईल ही इस्तमाल के रिए इसका फ्लेवर बहुत अच्छा बढ़ जा तो हम चलते है माइक्रुवेब की तरह फो सब से पहले हम अपने माइक्रुवेब में रखेंगे जाली यह मेहन ने यहां पर लिए ह्या यहाँ है कि हमें मुट्रे ाइंट कि मिलता है तो अब कुरत दीया है उसके बाद हम इसमें रख देंगे अपनी फिश को तो हम इसे फिश को भी रख देते हैं अब हम इसका आप यहाँ पर चारकोल मॉडल सेट करेंगे चारकोल मोड सेट करने वाले हैं तो आप स्क्रीन पर देखिए तो यहाँ है चारकोल बटन तो उसको हम प्रेस करेंगे आप पर 20 नमबर पर है फिश तंदूरी तो उसको सेट करके मैंने स्टार्ट की बटन को प्रेस किया अब इसी गोल वाली बटन से हमें इसका वेड़ सेट करना है तो 0.5 सेट किया इसका वेड़ सेट करते हैं कि जो हमारी जो फिश है वो आखर हमने कितने कितनी ग्राम ली है उस सा हमारी फिश होती है अच्छे तरह से कोख होती है यदि आप एक पाव भी लाते हैं तो आप 0.5 ही सेट करिए और 8 मिनिट का टाइम इसमें शो कर रहा था तो आप्टर 4 मिनिट एक छोटी सी बीब का साउंड आता है तो आपको स्टॉप की बटन को प्रेस करना है उसके सकते हैं लेकिन इसके बाद हमें कुछ भी स्पून बगेरा जरूर लेना पड़ेगा क्योंकि अभी इतनी गरम नहीं हुई है अब इसको हम रख देते हैं अप्टर 2 मिनिट इसमें एक और साउंड आएगा तो आभी तो हम प्रेस कर देते हैं बटन को और इसे को खोने देत हैं प्रेव इसमें थोड़ा सा एक और साउंड आता है आप चाहें तो इसे निकाले के पलट यह या नहीं वह इसलिए मैं इसको पलट देती हूँ तो अप्र टूमइन से कि नहीं आती है बहुत ज्यादा आवाज इसनीमी आती है तो आपको असको सुनना है और जैसे ही बी से पलट देना है तो यह देखिए आप्टर टू मिनिट सो चुके फिसे तो यह इसमें एक और साउंड आया था तो आप मैं फिश को पलट दूंगी और आप देख सकते हैं फिश में किस तरह से ओयल भी निकलने लगा है साथ में इसमें कितने चीते से भाब भी उड़ रही है एट मिनिट हो चुके हैं चार कोल में हमारी जो फिस से अच्छी तरह से कोख हो चुकी है अब निकाल देते हैं यह देखिए फिस हमारी कोख हो चुकी है लेकिन आप देख सकते हैं इसमें उपर से क्रंची नेस नहीं आया है तो इसके लिए मैं थोड़ी देर इसे ग्रिल क करूंगी आप चाहें तो ऐसे इंजोई कर सकते हैं लेकिन मुझे थोड़ी सी क्रंची भी चाहिए है तो अब मैं इसका माइक्रोवेब का ग्रिल मोड सेट कर रही हूँ यह देखिए और अब मैं इसका टाइम सेट करती हूँ अब इसके स्टॉप करती हूँ यह देखिए उपर की साइड हमारी जो फ्रेसे बहुत अच्छी तरह से क्रंची हो चुकी है आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से उपर से सिख चुकी है जैसे कि हमने इसे डीफ्राइ किया हो अब इसे पलट दूँगी अच्छी तरह से यह देखिए फिश अपना खुद से ही ओईल निकाल देती है मतलब निकलने लगता है उसमें तो हमें इसमें कुछ भी ओईल एड करनी की वुलकुल भी जरूत नहीं पड़ती है दुवारा तो अब मैंने इसको पलट दिया है अब मैं फिश से इसका फोर मिट का टाइम साथ में बहुत ही अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर भी आ जाता है तो आप इस तरह से करेंगे तो आपकी जो फिश है तंदूरी फिश से एकदम परफेटली तयार होगी और उसका जो फ्लेवर है बहुत दिवर जाएगा क्यूंकि उसमें एक स्मोकी फ्लेवर भी आ चुका है स तो बिस हमारी यह देखिए तंदूरी फिश बुल को तयार हो चुकी है तो चलिए अब हमको दिखा देते हैं आप देख सकते हैं पूरा मसाल अच्छी तरह से सूप चुका है और कितनी प्यारी और कितनी टेश्टी देख रही है उपर का अच्छा तरह से क्रंची क्रंची का वीडियो कैसा लगा जब तक मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेस वीडियो में बाई थैंक यू सो मच बाई